प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। बच्चों जो आज का वीडियो होने वाला है वो एट्थ क्लास के chapter linear equation in one variable के ऊपर होने वाला है। बच्चों इससे पहले भी मैंने आपको दो वीडियो प्रोवाइड कराई थी इसी टॉपिक के ऊपर, जिसमें से एक वीडियो इंट्रोडक्टरी थी जिसके अंदर मैंने इंट्रोडक्शन दिया था लीनियर इक्वेशन है क्या, सॉल्यूशन वगैरह का डेफिनेशन बताया था। सेकेंड वीडियो के अंदर हमने मेथड्स के बारे में स्टडी करा था कि लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करने के कौन कौन से मेथड हैं। तो हमने दो बेसिक मेथड पढ़े थे, जो था जिसमें से एक जनरल मेथड था, दूसरा था transposition method. जनरल मेथड को मैं फुल्ली एक्सप्लेन करा चुका हूँ, उसके ऊपर टाइप वाइज क्वेश्चन भी सॉल्व करा चुका हूँ। लेकिन आज की वीडियो में हम स्टडी करेंगे transpose method to solve linear equation in one variable. तो ये ट्रांसपोज मेथड क्या है ये आपको मैं आज बता देता हूँ, पर इससे पहले इसको बताना चाहता हूँ इस मेथड की ज़रूरत क्यों पड़ी। देखो बेटा कि कई बार linear equation in one variable अगर थोड़ी प्रॉब्लम जो है वो कॉम्प्लेक्स हो, यानी जो क्वेश्चंस हैं वो कॉम्प्लेक्स हो, कई बार ब्रैकेट वगैरह इन्वॉल्व हो और रेशनल नंबर की फॉर्म में या कोई फ्रैक्शन की फॉर्म में उनका कोफिशिएंट वगैरह हो, तो वहाँ पे जनरल मेथड को अप्लाई करना थोड़ा सा एक डिफ़िकल्ट हो जाता है, मतलब थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है और काफ़ी अमाउंट भी लगती है हमारी पेजेस की। तो इसीलिए क्या करते हैं, वहाँ स्टेप भी वगैरह लिखना पड़ता है। तो यहाँ पे क्या है, transposition method उसी का एक अपडेट वर्जन है, जिसमें हम क्या करते हैं, स्टेप लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है और हम जनरली कुछ रूल को फॉलो करके क्वेश्चन जो है उसका सॉल्यूशन फाइंड कर सकते हैं। तो हम पहले समझते हैं कि बेटा ट्रांसपोज का मतलब क्या होता है। तो बेटा देखिएगा ट्रांसपोज मीन्स क्या होता है। ट्रांसपोज मीन्स मूविंग और शिफ्टिंग अ टर्म, या हो सकता है कि एक साथ कई सारी टर्म हो, from one side to other in an equation या इक्वलिटी। ठीक है बेटा, इक्वेशन को इक्वलिटी भी कहते हैं। यानी ट्रांसपोज का मतलब होता है बेटा जनरली कि एक टर्म को वन साइड से दूसरे साइड में शिफ्ट करना या मूव करना किसी इक्वेशन के अंदर, तो ये ट्रांसपोज है हमारा। ठीक है, अब ट्रांसपोज क्या है, जो मेथड है वो कुछ रूल के ऊपर बेस्ड है। अगर हम उन रूल्स को फॉलो करेंगे तो ईजिली हम क्वेश्चन को फाइंड, जो क्वेश्चन का सॉल्यूशन है उसका आसानी से फाइंड कर सकते हैं। ना वो रूल है क्या, तो मैं उन रूलों को आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो देखो रूल्स फॉर ट्रांसपोज, ठीक है बेटा, तो ट्रांसपोज के कुछ रूल होते हैं। वो रूल क्या है, वैसे आपने स्टडी कर रखा होगा, जनरल बात है कि अगर मानो कोई इक्वेशन या इक्वलिटी है, फॉर एग्जांपल अगर हम इसकी बात करें seven x plus three equal to nine x minus थ्री मान लेते हैं। तो ये एक इक्वलिटी है या इक्वेशन है। अगर हमें यहाँ पे से इस क्वांटिटी को यानी या इस नंबर को बात करें, हमें शिफ्ट करना है। अगर इसका साइन प्लस का है वन साइड में तो दूसरी साइड में जाके माइनस हो जाएगा, और अगर माइनस का है तो जैसी इक्वल के साइन को क्रॉस करेंगे यानी पार करेंगे तो उसमें वो जो माइनस वाला है वो प्लस में चेंज हो जाएगा साइन। जो मल्टीप्लिकेशन में वन साइड में दूसरे साइड में जाके डिवीज़न में आ जाएगा, और जो डिवीज़न में वो दूसरी साइड में जाके मल्टीप्लिकेशन में आ जाएगा। यही हमारे बेसिक फोर रूल हैं जिनको हम रूल्स फॉर ट्रांसपोज कहते हैं। चलो उनको मैं लिख देता हूँ बेटा। पहला रूल क्या है? Rule number one, if a number, देखो बेटा नंबर भी हो सकता है और हो सकता है और quantity having plus sign, मैं प्लस बना भी देता हूँ, in one side is transposed to other side, then its sign changes to minus. तो इसका साइन क्या हो जाएगा बेटा? माइनस हो जाएगा दूसरे साइड, जो साइड है उस पर जाते ही। रूल नंबर सेकंड क्या है? इसका अपोजिट है। इफ अ नंबर और quantity having minus sign in one side is transposed to other side, then its sign changes to plus. ठीक है बेटा, माइनस वाला प्लस में हो जाएगा, ठीक है, और प्लस वाला माइनस में हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है बेटा? Rule number three, if a number और quantity is in multiplication in one side is transposed to other side, then it comes in division. अगर वो मल्टीप्लिकेशन में वन साइड में और उसको ट्रांसपोज करा जाता है अगले दूसरी साइड में, तो वो मल्टीप्लिकेशन वाली डिवीज़न में आ जाएगी। और इसका अपोजिट रूल जो है बेटा वो है हमारा if a number और quantity is in division in one side is transposed to other side, ठीक है, अदर यहाँ पे भी लिख देता बेटा side, then it comes in multiplication. Multiplication यानी वो किसमें आ जाएगा बेटा, डिवीज़न वाला मल्टीप्लिकेशन में आ जाएगा। अगर हम साफ साफ कहें तो सिंपल सा लॉजिक है बेटा, अगर ये हमारा इक्वलिटी का साइन है, अगर कोई इस साइड में प्लस की है क्वांटिटी या नंबर, तो क्रॉस करते ही माइनस की हो जाएगी उसको इसको इक्वलिटी को, और अगर वो माइनस की है तो क्रॉस करते ही वो क्या बन जाएगी, प्लस की। अगर वो मल्टीप्लिकेशन में तो वो हो जाएगी हमारी डिवीज़न में, और अगर वो डिवीज़न में है तो वो मल्टीप्लिकेशन में चले जाएगी। अगर आप इन बेसिक रूलों को दिमाग में रखोगे, यानी अच्छी तरीके से लर्न कर लोगे, तो इनके ऊपर जो बेस्ड क्वेश्चन है लीनियर इक्वेशन के अंदर, तो हम उसको ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो जब तक आप बेटा इसको नोट कीजिए, समझिए, मैं आपको टाइप वाइज क्वेश्चन कराता हूँ। चलिए तो चलिए बेटा, जो टाइप फर्स्ट के क्वेश्चन है हमारे, जो हमने अब तक मेथड पढ़ा उसके ऊपर फर्स्ट टाइप के क्वेश्चन है solving linear equations having linear expressions one side and constant या नंबर ऑन अदर साइड। इस वाले टाइप में क्या है बेटा कि जो इक्वेशन आपको या इक्वलिटी आपको मिलेगी उसके अंदर जो लीनियर एक्सप्रेस एक्सप्रेशन है वो वन साइड में होगी, यानी जो वेरिएबल वाली टर्म है वो वन साइड में होगी और जो कांस्टेंट या नंबर्स हैं वो दूसरी साइड में होंगे। ठीक है, अब बेटा मैं आपको कुछ ऐसी बातें बता देता हूँ कि इसको सॉल्व करने से पहले एक एल्गोरिदम, जिसको हर चीज़ को बार बार आपको नोट्स लिख के लिखने की आवश्यकता नहीं है, तो जो कुछ एल्गोरिदम है इनको सॉल्व करने की वो मैं आपको वैसे ही बता देता हूँ। स्टेप क्या है, यानी जो प्रोसीजर है। सबसे पहले इक्वेशन को ऑब्टेन करना और उसके अंदर वेरिएबल या अननोन को आइडेंटिफाई करना। इसके बाद का जो स्टेप क्या है कि जो सारी वेरिएबल्स वाली जो क्वांटिटी है उसे वन साइड में शिफ्ट कर लो, आइदर एल एच एस या आर एच एस जिसमें आपको सुटेबल लगे उसमें, और जो कांस्टेंट टर्म या नंबर है उनको दूसरे पक्ष में वो कर लो, शिफ्ट कर दो। अब दोनों पक्षों को सिंप्लीफाई करो बिल्कुल सिंपलेस्ट फॉर्म में।
उसके बाद में जो भी हमारा वेरिएबल का कोफिशिएंट है उसको डिवाइड कर दो दोनों, ठीक है ना, उस कोफिशिएंट से डिवाइड कर दो हमारे को जो भी हमारे कांस्टेंट टर्म है, तो लास्ट में जो वेरिएबल की रिक्वायर्ड वैल्यू आएगी वही हमारा सॉल्यूशन होगा। तो चलिए कुछ क्वेश्चन मैंने आपको दिए हैं, यहाँ से इनको सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन है सॉल्व द फॉलोइंग, यानी इनको सॉल्व कीजिए। तो चलिए बेटा हम सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को। सॉल्यूशन देखो बेटा पहला, यानी वी हैव, हमारे पास में क्या है बेटा, three x plus five equal to twenty, ठीक है बेटा, ये ट्वेंटी। अब आप सोचोगे कि मैं किसको शिफ्ट करूं पहले, पाँच को या तीन को, तो इसके लिए आपको मैं एक छोटी सी बात समझा देता हूं बेटा। जो चीज़ हमारी प्लस में होती है वेरिएबल के या माइनस में होती है, उन्हें हम ऐसी एक नोटिफिकेशन के लिए दूर वाली बोल देते हैं, ठीक है, दूर वाली। और जो मल्टीप्लाई में होती है वेरिएबल के या डिवीज़न में होती है, उन्हें हम बोलेंगे पास वाली, ठीक है बेटा। तो जो पहला काम है हमें दूर वाली को हटाना और फिर पास वाली को हटाना, यानी पहले हम जो प्लस माइनस वाली क्वांटिटी है उस वेरिएबल के, तो उसको हटाएंगे। यहाँ वेरिएबल x है, इसके प्लस माइनस में पाँच है, एक ही पक्ष की बात करें वन साइड की, तो पाँच है, तो पहले पाँच को शिफ्ट करेंगे, और जबकि जो थ्री है वो x के मल्टीप्लाई में, तो ये हमारा पास वाला हो गया। तो हम पहले दूर वाली यानी जो प्लस वाली या माइनस वाली है उन क्वांटिटी के नंबर को हटाएंगे, फिर उसके बिल्कुल करीबी यानी जो मल्टीप्लाई या डिवाइड में। तो यहाँ फाइव को क्या ट्रांसपोज कर देते हैं, ट्रांसपोजिंग, ठीक है। देखो भाई three x equal to twenty minus, उधर पाँच यहाँ प्लस का, उधर जाते ही माइनस का। अब इसको सिंप्लीफाई करें, ट्वेंटी में से फाइव गए तो फिफ्टीन, ठीक है बेटा। अब हम एक्स की वैल्यू निकालनी है तो एक्स मतलब अकेला, तो जो थ्री मल्टीप्लाई में सामने वाले जाके हमारा वो डिवाइड में आ जाएगा। अब यहाँ इसको सिंप्लीफाई करें तो थ्री की टेबल थ्री वन और थ्री फाइव, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा, फाइव आ जाएगा। डिनोमिनेटर में वन का यूज़ करो या ना करो कोई मतलब नहीं है। अगर आपको इस चीज़ को चेकिंग करना है या वेरीफाई करना है तो आप वेरीफाई भी कर सकते हैं। हालांकि ये स्टेप इसके अंदर बोला नहीं है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ चेक करना है। जैसे आपको पता है three x plus five equal to twenty है, तो putting x equal to five, तो देखो थ्री जहाँ जहाँ एक्स है उसकी पोजीशन पे फाइव को शिफ्ट कर देंगे तो ये आ जाएगा बेटा, देखते हैं three five fifteen plus five और उधर ट्वेंटी है तो यहाँ पे भी ट्वेंटी हो गया और ट्वेंटी, तो दोनों बराबर आ रहे हैं। तो ये हमारे सोल्यूशन का क्या है, वेरिफिकेशन है। हालांकि जब ये पार्ट बोला जाए जब ही आपको करना है, अदरवाइज़ ऐसे नहीं करना, मैं आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं इसके, वो है हमारा eleven x minus three equal to thirty one. यहाँ पे भी वेरिएबल एक्स ही है और वेरिएबल के जो पास में है वो है इलेवन और जो दूर में है वो थ्री है वन साइड में। तो पहले हम दूर की चीज़ों को हटाते हैं, तो ये इस पक्ष में यानी इस साइड में माइनस का, उधर क्रॉस करते ही ये बन गया हमारा प्लस का। नाउ अगर हम बात करें thirty one plus thirty, sorry thirty one plus three हो गया थर्टी फोर हो गया। नाउ एक्स की मल्टीप्लाई में एलेवन है तो ये सामने जाके डिवीज़न में आ जाएगा, और अगर ये डिवाइड हो रहा है तो ठीक है, अदरवाइज हेंस लिख सकते हैं, हेंस रिक्वायर्ड सॉल्यूशन आ गया हमारा x equal to thirty four divided by eleven. अगर ये सिंप्लीफाई होता तो हम करते, अदरवाइज नहीं। ठीक है बेटा, तीसरा क्वेश्चन है, मान लेते हैं मैं लिख देता हूँ we have x plus one equal to seven, तो यहाँ वन प्लस का उधर ट्रांसपोज करेंगे तो सेवन माइनस वन यानी एक्स आ गया सिक्स ओनली। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बेटा, we have three x minus four equal to two, तो ट्रांसपोजिंग तो वी गेट क्या होगा बेटा, थ्री एक्स माइनस का फोर है तो उधर जाके प्लस का फोर हो गया, यहाँ इनका सिंप्लीफिकेशन होगा तो ये सिक्स हो गए ऐड होके, और अगर जो चीज़ मल्टीप्लाई में देखो बेटा थ्री एक्स का मतलब होता है थ्री इंटू एक्स, ठीक है, तो थ्री क्या मल्टीप्लिकेशन में था तो सामने जाके डिवीजन में आ जाएगा और इसको डिवाइड करें तो हमारा टू आ जाएगा। देखो थ्री वन और थ्री टू, हेंस रिक्वायर्ड सॉल्यूशन हो गया बेटा एक्स इक्वल टू टू आ गया। ठीक है, ठीक है बेटा, तो आई होप बहुत सिंपल था, आप बस कुछ बातों को ध्यान में रखो और क्वेश्चन आपसे ईजिली हो जाएंगे। तो चलिए फटाफट इसको नोट कीजिए, मैं नेक्स्ट टाइप कराता हूँ आपको। चलिए।